Hello guys, welcome back to my YouTube channel mix like a master. और बिना टाइम वेस्ट किए थंबनेल आपने देख लिया होगा कि आज हम सीखेंगे कि हम अपनी VOCALS को कैसे कंप्रेस कर सकते हैं और इसे सीखने के लिए चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे। तो ये है एक बेसिक VOCALS, कोई भी इफ़ेक्ट इस पे नहीं लगा हुआ। और compression हम तभी करते हैं जब किसी भी ऑडियो की जो डायनेमिक रेंज है वो काफ़ी ज़्यादा हो, उसमें काफ़ी क्वाइट पार्ट्स हों और काफ़ी लाउड पार्ट्स हों, उनको बैलेंस करने के लिए हम उनकी डायनामिक रेंज को बैलेंस करने के लिए हम compression यूज़ करते हैं। अगर कोई ऐसा इंस्ट्रूमेंट आप प्ले कर रहे हो जिसकी डायनामिक रेंज इतनी ज़्यादा नहीं है तो शायद आपको compression की उतनी ज़्यादा ज़रूरत भी नहीं है। और अगर आपको compression नहीं आता तो आई बटन पे लिंक आ रहा है और डिस्क्रिप्शन में भी मैं लिंक दे दूंगा, आप compression ज़रूर सीखें। और जो भी उसकी सारी नॉब्स होती हैं, threshold, ratio, अटैक, knee, जो भी है वो सब उसमें एक्सप्लेन किया हुआ है। आप सबसे पहले उसे सीखें, तब यहाँ आएँ तो आपको ज़्यादा अच्छे से ये वीडियो समझ आएगी, क्योंकि बेसिकली आपको compression क्या करता है, कैसे करता है, उसको जानना बहुत ज़रूरी है। तो compression करने के लिए आज हम यूज़ करेंगे लॉजिक का स्टॉक कंप्रेसर और करते हैं अपनी VOCALS को कंप्रेस। और मैं आपको बाउंस इन प्लेस करके भी दिखाऊंगा कि compression के बाद ऑडियो में क्या चेंजेस आते हैं। तो compression करने से पहले आप देख सकते हैं कि ये काफ़ी ज़्यादा है, ये थोड़ा कम है, ये भी कम है, काफ़ी ज़्यादा है। इसे बोलते हैं हम transient और इनको हम कट आउट कर देंगे और इन पार्ट्स को थोड़ा लाउड कर देंगे, इन पार्ट्स को थोड़ा क्वाइट कर देंगे और ये ऑडियो जो है वो बैलेंस हो जाएगा। जब आप इस ऑडियो को सुनेंगे तो ये कोई शब्द आपको क्लियर सुनेगा, कोई शब्द आपको क्लियर नहीं सुनेगा। तो ऑडियो इम्बैलेंस है हमारी, बैलेंस करने के लिए हम इसको करेंगे कंप्रेस और करते हैं जल्दी से कंप्रेस। तो compression स्टार्ट करने से पहले हम autogain को बंद कर देंगे और अगर आपको नहीं पता कि autogain क्या है तो वीडियो compression वाली ज़रूर देखो। autogain मैं आपको बता देता हूँ क्या करता है। आप जितना भी कंप्रेस करोगे ये उसको ऑटो उतना ही गेन देता जाएगा कि आपकी जो ऑडियो की जो लाउडनेस है वो बैलेंस रहेगी। तो करते हैं कंप्रेस।
ਪਹਿਲੀ ਤੱਕਣੀ ਚ ਜਦੋਂ ਤੈਨੂੰ ਤੱਕਿਆ, ਉਸੇ ਟਾਈਮ ਦਿਲ ਗਿਆ ਹਿੱਲ ਬੱਲੀਏ। ਰੱਬ ਅੱਗੇ ਕੋਈ ਵੀ ਖੁਆਇਸ਼ ਰਹਿਣੀ ਨਾ, ਜੇ ਤੂੰ ਜਾਵੇਂ ਗੱਭਰੂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਬੱਲੀਏ। ਮੋਰ ਤੇਰੇ ਅੱਗੇ ਤੋਰ ਹਾਰੇ ਹੋਣਿਆ, ਸਿਖਰ ਦੁਪਹਿਰੇ ਚੰਨ ਚਾੜੇ ਹੋਣਿਆ, ਤੇਰੀ ਹੁਸਨ ਦਾ ਝਾਕਾ। ਪਹਿਲੀ ਤੱਕਣੀ ਚ ਜਦੋਂ ਤੈਨੂੰ ਤੱਕਿਆ, ਉਸੇ ਟਾਈਮ ਦਿਲ ਗਿਆ ਹਿੱਲ ਬੱਲੀਏ। ਰੱਬ ਅੱਗੇ ਕੋਈ ਵੀ ਖੁਆਇਸ਼ ਰਹਿਣੀ ਨਾ, ਜੇ ਤੂੰ ਜਾਵੇਂ ਗੱਭਰੂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਬੱਲੀਏ। ਮੋਰ ਤੇਰੇ ਅੱਗੇ ਤੋਰ ਹਾਰੇ ਹੋਣਿਆ।
ਸਿਖਰ ਦੁਪਹਿਰੇ ਚੰਨ ਚਾੜੇ ਹੋਣੇ।
तो बेसिक compression मैंने कर दिया है। सुनने से उतना ज़्यादा डिफरेंस आपको शायद समझ में ना आए क्योंकि कई लोगों के कान उतने ज़्यादा ट्रेन नहीं होंगे कि वो compression को पहचान पाएंगी कौन सा transient कंप्रेस हो रहा है। तो मैं आपको बाउंस इन प्लेस करके इसका जो ग्राफ है वो दिखाता हूँ। तो आप नोटिस करोगे कि काफ़ी ज़्यादा फ़र्क जो है वो आ चुका है। जो ट्रांजिएंट्स हैं उसको कट आउट कर दिया है और ये जो पार्ट है ये लगभग इसके आसपास आ चुका है। आप और ज़्यादा हार्ड compression भी कर सकते हो, लेकिन उससे आपकी जो वोकल है वो थोड़ी सी नैरो साउंड कर सकती है। तो तो compression हमेशा उतना ही करना है जितनी आपको ज़रूरत है। ज़रूरत से ज़्यादा compression नहीं करना है, वो आपकी ऑडियो को ख़राब कर सकता है। तो हमने compression में क्या किया, threshold रखा है माइनस सेवनटीन डी बी और ratio रखी है two point nine ratio one और मेकअप गेन हमने नहीं दिया और knee को ना हार्ड किया है ना सॉफ्ट किया है, फिफ्टी ज़ीरो पॉइंट फाइव पे रखा है, ना ज़्यादा हार्ड है ना ज़्यादा सॉफ्ट है। और अटैक हमने रखा है सेवन पॉइंट फाइव मिली सेकेंड्स और रिलीज़ टाइम है सेवेंटी टू मिली सेकेंड्स। और अटैक और रिलीज़ क्या करता है ये भी आपको compression वाले लेक्चर में पता चलेगा। तो बेसिकली जो अटैक है वो आपके कंप्रेसर को बताता है कि कितनी जल्दी रिएक्ट करना है जब वोकल उसके अंदर आ जाती है। तो ये था बेसिक। और अगर हम अपनी VOCALS को ओवर कंप्रेस कर देंगे तो क्या होगा?
ਪਹਿਲੀ ਤੱਕਣੀ ਚ ਜਦੋਂ ਤੈਨੂੰ ਤੱਕਿਆ, ਉਸੇ ਟਾਈਮ ਦਿਲ ਗਿਆ ਹਿੱਲ ਬੱਲੀਏ। ਰੱਬ ਅੱਗੇ ਕੋਈ ਵੀ ਖੁਆਇਸ਼ ਰਹਿਣੀ ਨਾ, ਜੇ ਤੂੰ ਜਾਵੇਂ ਗੱਭਰੂ।
तो हमने कर दिया है अपनी VOCALS को ओवर कंप्रेस और सुन के ही आपको पता चल गया होगा कि VOCALS काफ़ी कंप्रेस हो चुकी हैं। और ग्राफ में देखते हैं कि क्या चेंजेस आए हैं। तो आप नोटिस कर रहे होंगे कि VOCALS में जो डायनामिक रेंज है वो काफ़ी कम हो गई है। तो देखने से तो आपको ऐसा लग रहा होगा कि सही है, सारा सॉन्ग बैलेंस हो चुका है, लेकिन ये एक ओवर कंप्रेस्ड वोकल है और इसको आप गाने में यूज़ नहीं कर सकते। अगर आप गाने में यूज़ करोगे तो आपकी VOCALS काफ़ी नैरो, काफ़ी दबी हुई, काफ़ी बारीक सी साउंड करेंगी, थिक साउंड नहीं करेंगी, वाइड साउंड नहीं करेंगी। तो compression हमेशा उतना ही करना है जितनी आपको ज़रूरत है। ज़रूरत से ज़्यादा कोई भी चीज़ बुरी होती है। तो यही था हमारा आज का लेक्चर वोकल compression पे। ऐसा नहीं है कि आपने आ, देखा कि मैंने threshold कितना रखा है, मैंने ratio कितनी रखी थी, अटैक कितना था, रिलीज़ कितना था, मेकअप गेन नहीं दिया या दिया, तो कॉपी बिल्कुल ना करें। आप बेसिक सीखें, किसी भी कंप्रेसर का बेसिक सीखें और उसको बार बार अप्लाई करके देखें कि VOCALS मैं कैसे कंप्रेस करता हूं तो ज़्यादा अच्छी साउंड करती हैं। तो बार बार प्रैक्टिस करने से आपको compression ज़्यादा समझ में आएगा। अगर आप जस्ट कॉपी मार लोगे कि उसने ratio इतनी रखी थी, threshold इतना था, तो ऑब्वियसली आपने अलग माइक पे VOCALS रिकॉर्ड की होंगी, इन्वायरमेंट अलग होगा और उसकी डायनामिक रेंज भी अलग होगी। हो सकता है इतनी ज़्यादा डायनामिक रेंज हो ही ना और आप अपनी VOCALS को ओवर कंप्रेस कर दो। तो कॉपी ना करें, बार बार प्रैक्टिस करें और आपको समझ में आएगा कि कितना compression अपनी VOCALS पे हमें करना चाहिए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और इसी तरह के और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब टू माय चैनल. और मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। Peace out.